आज हमारे पास Samsung का टाइप सी मॉडल आया था, जिसका जैक चेंज करना था। सबसे पहले हम हीट टेप लगाएँगे माइक पर और एयर को 260 रखेंगे ताकि हम इसके जो बैक वाला ग्लू है उसे रिमूव कर सकें। इसे रिमूव करने के लिए हम दो पे रखेंगे और हीट 260 पे और ब्लेड की मदद से जो भी ग्लू लगाया उसे क्लीन करेंगे। अब हम एयर को 340 करेंगे और जैक को चारों तरफ़ से गर्म करके उठाएँगे ताकि हमारा कोई भी पॉइंट मिस वगैरह ना हो। अब जितना भी सोल्डर लगा है इसे क्लीन करेंगे। इसे क्लीन करने के लिए आयरन का टेम्परेचर 360 डिग्री रखेंगे। जो हमारी सोल्डरिंग रखे इस पर हम थोड़ा सा रोजिन लगाएँगे और अच्छे से चारों तरफ़ से इसे क्लीन करेंगे। जितना भी इस पर सोल्डर लगा है इसे क्लीन कर लेंगे ताकि हमारा जो नया जैक है वो आसानी से इसमें फिट आए और एकदम फिनिशिंग हमारी ओरिजिनल जैसी आए। देख सकते हैं हमारे जो जितना भी सोल्डर पुराना था वो क्लीन हो चुका है। अब हम इसके ऊपर से जो फ्लक्स अभी लगा है इसे क्लीन करेंगे। इसके लिए हम मैकेनिक के पीसीबी बोर्ड क्लीनर का यूज़ करेंगे। इससे हमारी जो क्लीनिंग है बहुत अच्छी होती है। अब हम ट्रैक पे थोड़ा सा फ्लक्स लगाएँगे और इसके ऊपर जो नया जैक है उसे रखेंगे। जब इसके ऊपर हम जब भी नया जैक रखेंगे और इसकी एक जो लेग है उसे पहले सोल्डर करेंगे ताकि हमारा जो जैक है वो हिले डुले ना। जब हम इसके पॉइंट सोल्डर करें, जैक पे हमने थोड़ा सा पीपीडी लगाया और इसकी एक लेग को हम सोल्डर कर देंगे। पीछे हम देखेंगे हमारे जो ट्रैक है एकदम सीधे होने चाहिए ताकि हमारी कोई भी पिन शॉर्ट वगैरह ना हो। एक साइड से सोल्डर कर कर हम इसे थोड़ा सा टकाएँगे और पीछे से इसके जो पिन है उन्हें बाद में सोल्डर करेंगे। इसके लिए हम पीपीडी डालेंगे, एक सौ तिरासी टेम्परेचर वाला पीपीडी है ये, ये री लाइफ का पीपीडी है। जैक को ऊपर से थोड़ा सा हल्का सा दबा कर रखेंगे और जो हमारा आयरन है उसे पिन के ऊपर स्लाइड करेंगे। देख सकते हैं हमारी जो पिन है बहुत आसानी से सोल्डर हो रही है तो और कोई भी पिन आपस में शॉर्ट नहीं हो रही क्योंकि हमने इस पर अच्छा खासा फ्लक्स लगा रखा है। और हमारा जो जैक की जो पिन है देख सकते हैं सोल्डर हो चुका है। इसे हम क्लीन कर लेंगे और देख सकते हैं हमारा एक बार में ही सारे पिन सोल्डर हो चुके हैं। पीपीडी से इसके सोल्डरिंग बहुत अच्छी होती है और जल्दी ये शॉर्ट वगैरह नहीं होते। अब हम नीचे से इसकी जो लेग वगैरह है इन्हें सोल्डर करेंगे। इसके लिए मैकेनिक का जो सोल्डर वायर है वो यूज़ करेंगे ताकि हमारे जैक में अच्छी खासी मजबूती है और ये एकदम ओरिजिनल जैसा लगे। अब चारों तरफ़ से बोर्ड को क्लीन कर देंगे जैसे इस पर कोई भी फ्लक्स वगैरह ना रहे। देख सकते हैं हमने ध्यान रखना है हमारी कोई भी पिन शॉर्ट वगैरह नहीं होनी चाहिए। सभी पिन हमारी अलग अलग है और नीचे से भी हमारा जैक एकदम अच्छे से सोल्डर हो चुका है। अब ये जल्दी ख़राब नहीं होने वाला है।